अस्सलाम वालेकुम and welcome to desi italian. आज मैं आप सबको koftey palak बनाना सिखा रही हूँ। बहुत ही इजी recipe है और झटपट बन जाते हैं। तो आइए देखते हैं कि koftey palak हम किस तरह से बनाएंगे और कौन-कौन सी चीज़ें इसमें यूज़ होंगी। Koftey palak मैं देसी घी में बनाऊंगी, तो इसलिए मैं इसमें देसी घी फाइव टेबल स्पून यूज़ करूँगी। आप अगर चाहें तो ऑयल में भी बना सकते हैं। सॉल्ट है one teaspoon, red chilli powder quarter teaspoon, हल्दी powder half teaspoon, tomato paste है वन टेबल स्पून। इसके साथ मेरे पास है गरम मसाला वन टीस्पून, कसूरी मेथी है वन टेबल स्पून, एक प्याज है और एक लहसुन है, मैं इसमें पेस्ट नहीं यूज़ कर रही। एक टमाटर है बड़े साइज़ का, चार सब्ज़ मिर्चें हैं और अदरक का पीस है। इसको मैं ऐसे ही यूज़ करूँगी अदरक को। और koftey हैं मेरे पास, मैंने फ्रीज़ किए हुए थे, ये मैंने इनकी recipe शेयर कर दी हुई है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक देख सकेंगे, मैं डाल दूँगी। तो इसके अलावा मेरे पास पालक है हाफ़ के जी, फ्रेश पालक है, इसको मैंने काट के बारीक, तो इसको अच्छी तरह से वाश कर लिया है। पालक को बहुत अच्छी तरह से वाश किया करें क्योंकि इसमें रेत होती है, तो इसलिए इसको पानी में डिप करके थोड़ी देर रख दें तो रेत नीचे बैठ जाती है और फिर साफ़ हो जाती है। सबसे पहले हम घी को पैन में डाल देंगे और इसको गर्म कर लेंगे। जब ये मेल्ट हो जाएगा तो इसमें हम प्याज और लहसुन ऐड कर देंगे। फ्लेम को हम मीडियम हाई पर रखेंगे। प्याज जब लाइट ब्राउन हो जाएगा तो इसमें साथ हम दूसरी चीज़ें ऐड कर लेंगे। इतना ही हमने ब्राउन करना है प्याज को। अब इसमें मैं दूसरी चीज़ें स्पाइसेस ऐड करने लगी हूँ। सॉल्ट ऐड कर दिया है मैंने, इसके साथ मैं सुरख मिर्च ऐड कर दी है, साथ में अब हल्दी ऐड कर दूँगी, गरम मसाला भी ऐड कर दिया है, टमाटर, सब्ज़ मिर्च और अदरक का पीस भी ऐड कर दिया है। इसको मैं थोड़ा सा पकाऊंगी। जब ये दो से तीन मिनट के लिए कुक हो जाएगा तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दूंगी, हाफ ग्लास के करीब। अब इसको थोड़ा सा मैं पकाऊंगी ताकि इसमें गार्लिक और लहसुन जो है वो सॉफ्ट हो जाएं थोड़े से। टमाटो पेस्ट भी ऐड कर दी है साथ ही। इस सब को मैं दो से तीन मिनट के लिए कुक करूंगी और फिर हैंड ब्लेंडर के साथ मैं इसको ब्लेंड कर लूँगी। अगर आप चाहें तो इसको ब्लेंड ना भी करें, लेकिन फिर उसके लिए आपको इसको ज़्यादा कुक करना पड़ेगा और स्पून के साथ ही मैश करना पड़ेगा सब कुछ। तो हैंड ब्लेंडर के साथ इजी हो जाता है और झटपट हो जाता है सारा काम।
इसको मैं अब ब्लेंड कर रही हूँ। तो ये देखा आपने कि ये पेस्ट बन चुकी है। अब मैं इसको दो मिनट के लिए कुक करूँगी ताकि सारे मसाले अच्छी तरह से पक जाएं। अब इसमें मैंने koftey ऐड कर लिए हैं। koftey ऐड करने के बाद हम इसको दोबारा से दो मिनट के लिए मज़ीद कुक करेंगे और फिर इसमें मैं अब मेथी डाल रही हूँ। मेथी डालने के बाद हम इसको इतना कुक करेंगे कि ऑयल जो है, घी हमने डाला था वो सेपरेट हो जाए और मसाला अच्छी तरह से भून जाए। जब घी सेपरेट हो जाएगा इसमें तो हम पालक ऐड कर लेंगे। पालक ऐड करने के बाद हम इसको इतना कुक करेंगे कि पालक सारी नीचे बैठ जाए अच्छी तरह से, क्योंकि पालक में अपना पानी भी होता है तो इसलिए हमें अंदाज़ा हो जाता है कि हमने इसमें कितना पानी ऐड करना है। इस पॉइंट पे आके इसमें तकरीबन एक गिलास पानी ऐड मैं कर रही हूँ ताकि पालक अच्छी तरह से गल जाए। पानी ऐड करने के बाद मैं इसको कवर कर दूँगी और इतनी देर तक कुक करूँगी कि जब तक पानी ड्राई हो जाए और पालक अच्छी तरह से गल जाए। बीच बीच में हम चम्मच हिलाते रहेंगे ताकि सारा कुछ अच्छी तरह से मिक्स होता रहे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली दफ़ा आए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएं और आप वीडियोस फ़ौरन से देख सका करें। ये इनका पानी बिल्कुल ड्राई हो चुका है और koftey palak बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। अब मैं इनको डिश आउट कर लेती हूँ। Koftey palak मैंने डिश आउट कर लिए हैं। आपने देखा बहुत ही इजी recipe है, बिल्कुल रेडी हो चुकी है। कोई इतना ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा इसको कुक करने में। Koftey मैंने फ़्रोज़न यूज़ किए हैं, अगर आप चाहें तो फ्रेश बना के भी यूज़ कर सकते हैं, इसी मेथड से बनेंगे। Koftey की recipe का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप वहाँ से देख सकते हैं। I hope आपको मेरी आज की recipe अच्छी लगी होगी। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर कीजिएगा। आपको कैसे लगे बताइएगा ज़रूर। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाया करें और आप फ़ौरन से वीडियोस देख सका करें। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई recipe के साथ। Thank you for watching this video.